Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all CMA student. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो भाई साहब सर CMA Final का एग्जामिनेशन आ रहा है दिसंबर में, तो दिसंबर में एग्जाम आ रहा है सर, कैसे प्रिपेयर करना है, क्या करना है मैं बताऊं। देखो आपको सिर्फ कॉम्पैक्ट कंपाइलर करके जाना है ढंग से। अगर आप कॉम्पैक्ट कंपाइलर ढंग से करके जाते हो आपका काम बन जाएगा। कॉम्पैक्ट जो है वो ढंग से करना है, कंपाइलर है वो आपको ढंग से करना है। And guys sir CMA Final में सर कौन से टॉपिक कितने मार्क्स के कवर कर रहे हैं आजकल? Because आपको ये लगता होगा सर हमारे सिलेबस में तो पीजीबीपी है ही नहीं, हमारे सिलेबस में तो कैपिटल गेन है ही नहीं। देखो कैपिटल गेन से तो ज्यादा नहीं आता, बट पीजीबीपी तो आपको करना पड़ेगा और पीजीबीपी आपको एग्जॉस्टिव वे में करना पड़ेगा, क्योंकि जो टोटल इनकम के क्वेश्चन आते हैं उसमें तो पीजीबीपी आना चाहिए। और अगर मैट का भी क्वेश्चन आया और ऐसा बोला कि आपको मैट निकालना है, टोटल इनकम भी निकालना है, टैक्स निकालना है, तो आपको सब ये चीजें आनी चाहिए ना। तो उसके लिए गाइस मैंने आपके लिए एक ये एनालिसिस किया है कि लास्ट के तीन पेपर में न्यू सिलेबस में कौन से टॉपिक से कितने मार्क्स कवर हुए हैं। एंड ये तुम्हारा ओल्ड सिलेबस का भी मैंने एक पेपर ले लिया, जिससे कि क्या होना कि जब आप देखोगे तो आप ये भी पता कर सकते हो कि ओल्ड सिलेबस में किससे ज्यादा आता था, न्यू सिलेबस में कौन से टॉपिक से ज्यादा आ रहा है। तो न्यू सिलेबस की अगर मैं बात करूं, that is syllabus 2022, जो तुम्हारा पेपर नंबर 15 है, direct tax and international taxation, 100 mark का आपका पेपर है। अगर आप इसमें देखोगे हर टॉपिक वाइज तो आप देखोगे कौन कौन से टॉपिक से सबसे ज्यादा कवरेज हो रहा है। पीजीबीपी आप देखो ऑन एन एवरेज आपका 21 मार्क्स का जून में आया था, उसके पिछले एग्जाम में 18 मार्क का आया था, उसके पिछले एग्जाम में 21 का आया था, फिर 22 का आया था। There is no parity. Capital gain में यहां पे नहीं आया, यहां पे कैपिटल गेन था, यहां पे कैपिटल गेन 2 मार्क का था। सैलरी देखो, सैलरी हाउस प्रॉपर्टी एक बार आप छोड़ भी सकते हो, सैलरी आप एक बार छोड़ सकते हो, because आपके पास पेपर जो रहेगा वो 128 130 मार्क्स का पेपर रहेगा, अप्रॉक्स 130 मार्क्स का पेपर रहेगा। तो आप अगर सैलरी छोड़ भी दोगे तो चलेगा। सैलरी में कितना याद रखने का कि स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना मिलता है वो 50,000 का, वो याद रखने का, ठीक है। स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 याद रखने का। हाउस प्रॉपर्टी थोड़ा बहुत आप देख सकते हो कि थोड़ा बहुत मतलब इंटरेस्ट में वो 2 लाख अलाउ होता है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में, एलओपी में कितना अलाउ होता है। उसके बाद जो स्टैंडर्ड डिडक्शन 30% है वो म्यूनिसिपल टैक्सेस अलाउ होते हैं। तो वो थोड़ा सा अगर आप फॉर्मेट देख के जाओगे तो आपका काम बन जाएगा जो आपने इंटरमीडिएट में पढ़ रखा है। अब आप देखोगे मर्जर एंड डीमर्जर करके, मर्जर डीमर्जर से आपको क्वेश्चन मिल सकता है। इसमें बहुत बार स्लम सेल वाला पार्ट है ना, वो मर्जर डीमर्जर में पूछा जाता है। तो स्लम सेल है वो आपका आ, क्या बोलते हैं, that is the merger demerger में पूछा जाता है। तो उस पर्टिकुलर केस में आप कैपिटल गेन में स्लम सेल है वो आप करके जाएंगे। अब आप देखते हो रिटर्न फाइलिंग एंड आपका असेसमेंट प्रोसीजर है, वो रिटर्न फाइलिंग असेसमेंट प्रोसीजर है वो भाई साहब 20 मार्क के करीब आ रहा है। हर पेपर में आप देखोगे 20 मार्क्स के करीब है वो आपका रिटर्न फाइलिंग असेसमेंट प्रोसीजर है। एडवांस टैक्स टीडीएस टीसीएस इतना नहीं आ रहा, advance tax TDS TCS, but मैं बताऊं कोई भरोसा नहीं यार, मेरे को बताऊं ना सीएमए इंस्टीट्यूट का कोई भरोसा मुझे लगता नहीं है, कभी कभी कुछ भी पूछ सकते हैं करके, ठीक है। तो I don't know. तो टीडीएस टीसीएस अभी देखो आप देखोगे तो एवरेज आपको कितना मिल रहा है, 5 6 7 8 मार्क का मिल रहा है, बट एक बार पहले ओल्ड सिलेबस में 20 मार्क का आ गया था।
तो ऐसे अगर आप देखोगे यहाँ पे, अगर और सबसे ज्यादा नाम देखोगे ना तो देखो ये टैक्स प्लानिंग का क्वेश्चन आ रहा है नाइन नाइन मार्क का, पहले जीरो आया था बट नाइन मार्क का टैक्स प्लानिंग का क्वेश्चन आता है कि ये टैक्स प्लानिंग है, ये टैक्स मैनेजमेंट है, या ये टैक्स अवॉइडेंस है, या टैक्स इवेजन है, वो क्वेश्चन आ रहे हैं। उसके बाद में आप देखोगे एनआर टैक्सेशन से क्वेश्चन बन रहा है, और ट्रांसफर प्राइसिंग तो आपको देखो यार 25 टू 30 मार्क्स ट्रांसफर प्राइसिंग से लिख के ले लो करके। एंड डी टी डबल ए, भाई अगर आप यही ढंग से दो टॉपिक कर लो ना, ट्रांसफर प्राइसिंग और डी टी डबल ए, तो आप ऐसे ही पास हो जाओ। देखो मॉडल जो मैंने आपको दे रखा है ना बुक, उसमें मॉडल टैक्स कन्वेंशन है, टैक्स ट्रीटी है, एंड एक और है वो तुम्हारा क्या बोलते हैं, मॉडल टैक्स कन्वेंशन है, टैक्स ट्रीटी और एक बैप्स है, वो अगर आप छोड़ के भी जाओगे तो चलेगा, वो टॉपिक अगर आप छोड़ के भी जाओगे तो चलेगा। बट इक्वलाइजेशन लेवी से देखो क्वेश्चन आए हुए हैं, इक्वलाइजेशन लेवी से क्वेश्चन आए हुए हैं, बट मॉडल टैक्स कन्वेंशन वगैरह वो आप छोड़ भी दोगे तो चलेगा। तो ये जस्ट एक कंपेरेटिव एनालिसिस है जो मैंने बनाया है कि इसमें कौन से टॉपिक का कितना कवरेज आता है, तो आप अकॉर्डिंगली आप अपना प्रिपेयर कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली आप अपने को आपको इवेल्युएट कर सकते हैं कि कौन कौन से टॉपिक पे हमको ज्यादा ध्यान देना है, कौन से टॉपिक पे हमको कम ध्यान देना है, वैसा आप कर सकते हैं। You got my point और नॉट? यस। तो चलो ये वाला जो फोटो है ना, ये मैं शेयर कर दूंगा आपके ग्रुप में भी। तो मेरा जो टेलीग्राम का ग्रुप है that is C A Bhanwar Borana, verified channel है, और वो वेरीफाइड चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए और वहां पे आपको ये मिल जाएगा। तो आप अपने पास रखेंगे तो आप क्या करेंगे ना कि एटलीस्ट आपको पता रहेगा कौन से टॉपिक से कितना कवरेज हो रहा है। आप खुद भी एनालाइज कर सकते हैं, खुद भी देख सकते हैं, बट जस्ट मैंने सोचा कि मैं पांच मिनट का आपके लिए वीडियो बना दूं और पांच मिनट में आपको ये बता दूं। मैं बताऊं, देखो कॉम्पैक्ट कंपाइलर के बाहर कहीं नहीं जाना। आप बोलोगे सर ये तो कॉम्पैक्ट में मेनली सीए के लिए, ऐसा नहीं है। देखो क्वेश्चन सीए सीएमए में सेम आते हैं, सब रिपीटेड क्वेश्चन है, आप देख लो सीएमए का जो पेपर देख लो, आप लास्ट के तीन पेपर निकाल के देख लो और आप देखोगे क्वेश्चन वही वाले मिल रहे हैं। हो सकता है कहीं अमाउंट चेंज होता है, कभी अमाउंट डबल होता है, कभी अमाउंट आधा होता है, कभी थोड़ा बहुत लाइन चेंज हो जाती है। तो वैसा ही है, ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, अच्छे से प्रिपेयर करना है, एग्जाम्पशन स्कोर करना है। और देखो 130 मार्क का पेपर आता है यार, 130 में से लाना कितना है अपने को, तो 70 लाना है, आधा ही तो मार्क्स लाना है, 50% मार्क्स लाना है पेपर में से, और ऑप्शन भी तो मिल रहा है बीच बीच में कहीं कहीं पे, तो बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना है, ठीक है। चलो, so all the best to all CMA student. CMA वाले स्टूडेंट आप रिवीजन लेक्चर की हेल्प ले सकते हैं। तो रिवीजन लेक्चर जो डाल रखे हैं आपके, वो रिवीजन लेक्चर की आप हेल्प ले सकते हैं इन इन टॉपिक्स में, जहां जहां आपको लगता है एनआर टैक्सेशन है, ट्रांसफर प्राइसिंग है, डीटी डबल है, भाई साहब गजब रिवीजन लेक्चर डाल रखे हैं, आप आराम से करोगे आपको मजा आ जाएगा। पीजीबीपी का रिवीजन लेक्चर देख लो करके, मैट का देख लो, तो देखो पीजीबीपी है, मैट है, वो सब आपको देख के जाना पड़ेगा करके, ठीक है। तो मैट वगैरह है वो भी आपको करना है, डन। तो चलिए गाइस, पीजीबीपी के मैं मतलब देखो मैट भी पूछा जाता है कि भाई मैट लगेगा नहीं लगेगा कंपनी को और उसका पीजीबीपी का इनकम कितना होगा। तो आप समझिए पीजीबीपी का मतलब यहाँ पे सिर्फ पीजीबीपी से नहीं है, यहाँ पीजीबीपी का मतलब आपका मैट वाला कॉन्सेप्ट है वो भी आ गया, एएमटी वाला कॉन्सेप्ट है वो भी आ, आ गया, एंड तुम्हारा जो पहला टॉपिक है ना वो one one five B double A, one one five B A B, one one five B A C, one one five B A D, वो सब आ गया। तो उसमें ये टोटल इनकम के बेसिकली क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपको टैक्स वगैरह भी साथ में निकालना पड़ता है करके, ठीक है। चलिए गाइस, तो ये जस्ट आपके लिए मैंने दिया है, आप अच्छे से उसको प्रिपेयर करेंगे।
और ढंग से इसको देखते हुए आप चाहिए तो दो पेपर देख भी लो ना, आप भी देख लो कि जून वाला जो 2024 का पेपर है वो एकदम देख लो पूरा अच्छे से, आप पूरा अच्छे से देख के फिर अपना प्रिपरेशन चालू करो और आप देखो कहां कहां पे अपने को अच्छे से फोकस करना है। ये मैंने आपको फोकस का एरिया देख रखा, दे रखा है, आप भी एक बार एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है। चलो thanks a lot people, मिलते हैं सीएमए के बाद में और दिसंबर के बाद एग्जाम के बाद पास होके सीएमए बन के हम मिलने वाले हैं। चलो थैंक यू।